हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल पड़ी हेल्थ एन ब्यूटी फ्रेंड्स तो दिन बाद इद है, मेरे जितने भी मुस्लिम फ्रेंड्स है, सब्सक्राइबर है, व्यूवर है आप लोगों को इद मुबारक आज का जो हमारा वीडियो है, बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ सेयर करूंगी इद स्पेसल फेस पैक या फेस पैक आपके चेहरे पे फेस्टियल जैसा निखार देगा आपके चेहरे को गोड़ा और चमकदार बनाएगा तो आएए देखते हैं इस फेस पैक को बनाना कैसे है और इसका यूज कैसे करना है इस फेस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक साफ कटोड़ी लेना है अब आपको एड़ करना है एक चमच बेसन देन एक चम्मच सहद देन आधा चम्मच नीम्बू का रस इसके बाद लगभग आधा चम्मच चीनी फाइनली मैं इसमें आड़ कर रही हूँ लगभग दो चम्मच कच्चा दूद अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले और इस मिक्सचर को अपने चेहरे के उपर अपलाई करे और अपलाई करके लगभग दो से तीन मिनट तक अपने चेहरे पे हलके हाथों से स्क्रब करे 2-3 मिनट तक स्क्रब करने के बाद अपने चेहरे पे इसका दूसरा लेयर लगा के 20 मिनट तक लगा छोर दे 20 मिनट बाद इसे ठंडे पानी से धो ले और अपने चेहरे पे आप मॉस्चराइजर लगा ले या फिर जो भी मेकप करना है मेकप कर ले मैं आप लोगों को एक और टिफ्ट देना चाहूंगी जो कि आपके चेहरे को और भी चमकदार बनाएगा और गोरा बनाएगा जब आप इस फेस पैक को लगाते हैं तो इस फेस पैक को लगाने से पहले अपने चेहरे पर स्टीम ले ले भाफ ले ले और भाफ लेने के बाद जिस प्रोसेस से मैंने बताया है जैसे मैंने बताया है उस तरीके से इस फेस पैक को अपने चेहरे पे अपलाई करें और जब यह ट्राई हो जाय तो इसे पानी से धोले और धोने के बाद अपने चेहरे पे आइस क्यूब से मसाज करें कम से कम 2-3 मिनट तक आईस क्यूब से मसाज करने के लिए मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि गर्मियों का मौसम है जब आप मेकप करेंगी तो आपके चहरे पे पसीना नहीं आएगा इसलिए आप अपने चहरे पे आईस क्यूब से मसाज कर ले दोस्तों अपने इद को इस special बनाने के लिए इस special फेस्पैक को जरूर ट्राइ कीजिए और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी सेर कीजिए ताकि उनका भी इदे स्पेसल हो इस इदे स्पेसल फेस्पैक के साथ और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब का उसे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी और जो सब्सक्राइब के बगल में वेल आइकन है उसे जरूर दबाईए ताकि आप मेरे फ्यूचर वीडियो से भी अपडेट रहे थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो बाई बाई